नमस्कार मेरे नाम बालू मैंने D Mattress Export इंडिया से वीडियो शूर्प कर रहे हैं इस वीडियो में मैंने rubberized कायर के बारे में explain करना चाहता हूँ rubberized कायर क्या है उसका advantage and disadvantage के बारे में explain करूँगा मेरे पास अभी rubberized कायर का cross sectional miniature है यह देखने के लिए आपको ऐसी दिखता है यह रबरेज़ का और मानफेक्ट्रिंग करने के लिए हमें नारियल का हस्क यूज़ करता है यह 100% नाच्टरल प्रोड़क्ट में बोल सकता हूँ अडवांडेज आपने चेक किया तो यह 100% नाच्रल प्रोड़क्ट है प्रोड़क्ट बिकास अफ दा नाच्राविटी यह प्रोड़क्ट का ब्रेतबलिटी अच्छा रहता है हवा एक सेट से दूसरा सेट को पहुंचने के लिए एजी रहता है यह ज़्यादा गरम ऐसा कुछ भी प्रॉबम नहीं करेगा इनी क्लाइमेट आपने यूज कर सकता है ज़्यादा अवालबुल्टी प्रोड़क्ट है आपको सस्ता प्राइस में मिल जाएगा डिसट्वंटेस आपने चेक किया तो यह देखने के लिए बहुत हाँ रहता है आपको सुने के लिए भी देख लिया तो आपको बहुत हाँ रहता है प्रेस्ट शीट है बहुत हाँ रहता है प्लेस यह रबराइस रिकार पे आपको आंटिडस्टमाइट, हाइपो, अलजनिक and mildew resistance kind of features नहीं रहता है यह वीडियो आपको पसंद आए तो यह वीडियो आपने like कर सकता है share कर सकता है आपका feedback वीडियो का नीचे ट्राप कर सकता है मेरा नाम बालू, signing off